राशि के हिसाब से होली में हम किस रंग का प्रयोग करें? तो मेष राशि का स्वामी जो होता है मंगल होता है और मंगल का रंग लाल होता है। तो आप इस वर्ष लाल रंग के गुलाल को भगवान श्री कृष्ण के लड्डू गोपाल स्वरूप को अर्पित करना चाहिए। वृषभ राशि वाले के लिए पीला रंग शुभ है। इसमें पीले रंग का गुलाल भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर इस पर्व को मनावे। इसके साथ ही आप पीले रंग के कपड़े भी दान कर सकते हैं। मिथुन राशि होली के पर्व पर आपको संतान की ओर से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। इस पर्व पर आप भगवान शिव के परिवार पर लाल गुलाल चढ़ाएँ। कर्क राशि वाले के लिए भगवान गणपति के दर्शन करें और उन्हें हरा गुलाल अर्पित करें। ऐसा करने से आपके लिए होली बहुत ही शुभ रहेगी। सिंह राशि वाले को होली के दिन माँ दुर्गा का पूजन करना चाहिए और उन्हें लाल या गुलाबी रंग का गुलाल अर्पित करना चाहिए। इसके साथ ही किसी कन्या को भोजन कराना चाहिए। कन्या राशि वाले के लिए होली के दिन सुबह उठकर सूरज को जल अर्पित करें और पीला गुलाल चढ़ाएँ। ऐसा करने से आपके लिए यह पर्व शुभ साबित होगा। तुला राशि पर आपको यह वस्तु प्राप्त हो जाएगी जिसकी तलाश में आप काफी दिन से भटक रहे थे। आप भगवान शिव पर नीले रंग का गुलाल चढ़ाएँ और उन्हें भाँग प्रसाद अर्पित करें। वृश्चिक राशि वाले के लिए आपके लिए केसरिया रंग शुभ है और हो सके तो इसी रंग के गुलाल को माँ दुर्गा के चरणों में अर्पित करें और इसी रंग के वस्त्र भी पहने। धनु, रूठे लोगों को मनाने के लिए होली का पर्व पर्व आपको अच्छा अवसर देगा। आपके रिश्ते भी मजबूत होंगे। इस वर्ष आपके लिए हरा रंग शुभ रहेगा। मकर राशि वाले भगवान भोलेनाथ की पूजा करें और उन पर सफेद रंग का फूल चढ़ाएँ। ऐसा करने से आपकी सेहत में सुधार होगा और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। नीला रंग आपके लिए शुभ है। कुंभ राशि वाले अगर आप बहुत आर्थिक परेशानी से जूझ रहे हैं तो देवी लक्ष्मी पर पीले रंग का गुलाल चढ़ाएँ, आपकी आर्थिक मुसीबतें कम हो जाएगी। मीन राशि वाले के लिए सारा रंग शुभ है। आप किसी भी रंग को गुलाल चढ़ा सकते हैं। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय।